Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
धम्म बड़ा या धर्म बड़ा? दरअसल जब से भारत में लोगों को ये पता चला है कि भगवान बुद्ध ने धम्म दिया है, तब से Ambedkar अनुयायी या जो धम्म को दोबारा से सीख रहे हैं, जब कहीं कोई बात होती है तो वो कहते हैं धम्म अलग है, धर्म अलग है। दरअसल धम्म जो प्राकृतिक नियम है उनके लिए जाना जाता है, जो भगवान बुद्ध ने बताए। और आज के समय में जो धर्म है वो मैन मेड या जो मनुष्य ने खुद नियम बनाए हैं उनके लिए जाना जाता है। धम्म रिलीजन नहीं है, जबकि धर्म रिलीजन है, ऐसा बताया जाता है अमूमन। इसलिए झगड़ा रहता है कि धम्म बड़ा या धर्म बड़ा। मगर अगर आप पाली पढ़ेंगे और पाली जानेंगे, जैसा डॉक्टर Ambedkar ने सोलहवें वॉल्यूम में दिया हुआ है, बताया हुआ है, क्योंकि सोलहवां वॉल्यूम पूरा का पूरा पाली की डिक्शनरी है, वहाँ वो साफ-साफ बताते हैं ना धम्म बड़ा है ना धर्म बड़ा है। दरअसल धम्म से ही धर्म बना हुआ है, क्योंकि धम्म में आधा मैं और पूरा मैं आता है। और पाली से जब संस्कृत करके एक नई भाषा बनाने की, मिक्स भाषा बनाने की, मॉडिफाइड भाषा बनाने की कोशिश की गई, तो उसमें जो आधे शब्द वाले जो अक्षर थे उनमें आधा रे लगा दिया, जबकि पाली में आधा रे होता ही नहीं है। यानी धम्म में आधा में हटाकर रे लगा दिया आधा और धर्म कर दिया। तो अब आप समझ सकते हैं कि दरअसल धम्म को ही बिगाड़ बिगोड़ कर, संस्कृत कर कर या मिक्स कर कर धर्म कहा गया है। जैसे कम्म को कर्म, वर्ण को वर्ण, चक्र को चक्र, तक को तर्क, सप को सर्प, इद्द को इद्र, पुब को पूर्व और मच्चू को मृत्यु। ये बाबा साहब Ambedkar का जो सोलहवां वॉल्यूम है उसमें सारा बहुत अंतर उन्होंने स्पष्ट स्पष्ट करके बताया हुआ है। आप अगर Ambedkar अनुयायी हैं या पाली की जानकारी लेना चाहते हैं या भाषा कैसे काम करती है, तो आप सोलहवां वॉल्यूम या तो पीडीएफ से लोड कर लें, डाउनलोड कर लें, नेट से कर लें, या इसको परचेज कर लें, खरीद लें, तो आपको जान के बड़ा आश्चर्य होगा कि ना धम्म बड़ा है ना धर्म बड़ा है, दोनों ही भगवान बुद्ध ने दिए हैं।
भगवान बुद्ध से पहले धम्म या धर्म का कहीं जिक्र नहीं होता था, क्योंकि नेचुरल जो नियम होते हैं, प्राकृतिक नैसर्गिक कुदरती जो नियम होते हैं, लॉ होते हैं या विनय होते हैं, उनको धम्म कहा गया है। पाली में धम्म का मतलब है धारण अहंग, और धारण अहंग को बाद में धम्म बोला गया, यानी मैं जो धारण करता हूं, मैं का मतलब है कोई भी वस्तु, कोई भी चीज जो वो धारण करती है वो धम्म हो जाता है। धम्म क्या है, team22 पर इसका एक बहुत ही ज़्यादा डिटेल्ड वीडियो बनाया हुआ है, विस्तृत वीडियो बनाया हुआ है। आप धम्म क्या है team22 करके टाइप करेंगे तो आपको वो वीडियो team22 पे मिल जाएगा, जो आपको स्पष्ट रूप से बताएगा। इसलिए जैसे कम और कर्म बराबर होते हैं, वर्ण और वर्ण बराबर होते हैं, चक और चक्र बराबर होते हैं, तक और तर्क बराबर होता है, सप और सर्प बराबर होते हैं, इद्द और इंद्र बराबर होता है, पुब्ब और पूर्व बराबर होता है, मच्चु ही मृत्यु है, वैसे ही धम्म ही धर्म होता है। धन्यवाद।
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ.